नमस्कार दोस्तों अभी अभी दू मिनट पहले की सबसे बड़ी खबर इस वक्त आ रही है तूफान को लेकर विपरजोई तूफान ने राजिस्तान का स्रोही जिला सबसे ज़्यादा प्रिवावित हुआ यहां बीते चार दिनों से लोग अंधेरे में रहने को मजबूर हैं यहां 20 में से 12 बांदों से पानी आवर्फिलो हो रहा है अब तक की सबसे बड़ी खबर आपको उता दें जिले में पिछले 24 घंटों में बारिस की बात करें तो सबसे ज़्यादा बारिस सिवगंज तहसील में हुई यहां पिछले 24 घंटों में 345 में करीब 14 इंच बारिस दरिच की गई है इस पिरकार आबूरोड, पिंडवाडा, सिरोही, देलडार, रेउदर में दूस्तों अज़ाद में विजले के पोल और दोस्तों पेड़ उखड़कर गिर गए ही, जिले में दोस्तों तेज बारिस के बाद माउंट आबू रोड और सिवगंज में सबसे ज़्यादा हालात बिगड़े हैं, सिवगंज में मूस्वधार बारिस के बाद बस्तियों में पानी भर गया है पिरसासन और इस्थानी विधायक में पहुंचकर हालात का जाजा लिया प्रभावित लोगों को सहायता प्रदान की है आबू रोड में बारिस के बाद कई कोलोनियों में पानी भर गया है आबू रोड मार्ग बुरी तरेके से प्राइद हुआ है इस रास्ते को डाइ जनों गाउं का संप्रक तूटा हुआ है बदादे की चक्रवाती तूफान विपर जोई ने गुजरात के बाद सबसे ज़्यादा तवाई राजिस्तान के अंदर मचाई है राजिस्तान के चार जिले बाढ़ की चपेट में हैं जिनमें बाढ़ मेर पाली शिरोही जालोर स दोस्तों इन बांदों से पानी निकलकर गाउं की और पहुच रहा है जिसके चलते घरों में पानी भर रहा है लोग का जन जीवन अस्ट व्यस्त हो गया है और आज भी दोस्तों भेंकर से अधी भेंकर बारिस का अलट जारी किया है आज रात तीस जिलों के अंदर तावर तोड़ बारिस होने वाली है आप सभी से विंति है कि भारी बारिस आंदी तूफान के चलते बहान ना निकले नदी नालों से दूर रही अलट रहें सुरक्षित रहें वीडियो को लैक्सर करें चेनल को सब्सक्रेब यहीं जो भरत